नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। अगर हम बात करें आज के सेशन की तो बिल्कुल किए गए वादे और तय समय के मुताबिक यहाँ पर हम लोग जुड़ चुके हैं, जहाँ पर हम लोग करने वाले हैं पिछले छह वर्षों में पूछे गए अलग अलग अगर हम बात करें टॉपिक वाइज क्वेश्चंस का डिटेल्ड एनालिसिस। बिल्कुल यहाँ पर हम लोग एक स्ट्रेटेजी पर काम करेंगे कि आपको जो स्ट्रेटेजी है, आपका जो प्लान है वो किस प्रकार से होना चाहिए जब हम बात कर रहे होंगे सी सैट की। तो जैसा कि आप लोग लाइव सेशन के माध्यम से जुड़ने के बाद पूछ रहे थे कि सर हमारी प्लानिंग कैसे होनी चाहिए, कौन कौन से टॉपिक्स पर हमें ज़्यादा फोकस रहना चाहिए, यानी कि जहां से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, छह वर्षों में किन टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए, वो प्रश्न कौन कौन से हैं, इन सभी पर हम लोग डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। और साथ ही साथ आप सभी विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर एक अनाउंसमेंट भी कि जनवरी में, डेट एग्जैक्टली अभी नहीं बता रहा हूँ, लेकिन जनवरी में हम लोग लाइव सेशन के माध्यम से जुड़ेंगे, जहां पर हम लोग क्या करेंगे, आपकी परीक्षा में आने वाले सभी टॉपिक्स पर क्या करेंगे, डिटेल में लेक्चर्स अटेंड करने वाले हैं। आप लोग हमारे साथ में जुड़ने वाले हैं लाइव सेशन के माध्यम से, तो हो जाइए तैयार। और यहाँ पर आप अपनी एक स्ट्रेटेजी, एक प्लान बना सकते हैं कि आपको किन किन टॉपिक्स पर कितनी मेहनत करने की जरूरत है। और अभी तक अगर आपने लास्ट ईयर के पेपर, लास्ट ईयर के पेपर का एनालिसिस वाला वीडियो नहीं देखा तो जरूर देख लें, जहां पर मैंने आप लोगों को बताया कि अगर हम बात करें मोर देन 50% क्वेश्चंस ऐसे थे जिनको हम आसानी के साथ बना सकते थे। हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, बेसिक कॉन्सेप्ट्स अगर हमें क्लियर है तो हम क्या कर सकते हैं, एक प्लान्ड वे में जाकर के सेलेक्टेड क्वेश्चंस को भी अगर बना करके आए तो सीसैट को लेकर के हमारे मन में कोई दुविधा या शंका नहीं होनी चाहिए। तो फिलहाल यहाँ पर हम लोग चर्चा करेंगे पिछले छह वर्षों में किन टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस पूछे गए, इसका एक डिटेल्ड एनालिसिस। तो अगर हम बात करें, सबसे पहले यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि 2016 से लेकर के 21 तक के पेपर का हम लोग करने वाले हैं एनालिसिस। ये एनालिसिस अलग अलग तरीके से होने वाला है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको एक चार्ट दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें चार्ट की तो ब्लू कलर से जितने भी यहाँ पर आपको पिलर्स या किसी पिलर में आपको जो ब्लू कलर का पार्ट दिखाई दे रहा है वो दर्शाता है कि 2016 में किस टॉपिक से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन से पूछे गए थे। हालांकि अगर हम चार्ट की बात करें तो हो सकता है वीडियो में आपको थोड़ी सी कठिनाई हो रही हो, लेकिन टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप लोगों की डिमांड पर PDF भी आपको मिल जाएगा Competition Community के मोबाइल ऐप पर। क्लियर? चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस ईयर में किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे। नीचे आपको यहाँ पर टॉपिक्स मेंशन किए गए। कुछ टॉपिक्स मैंने ऐसे भी यहाँ पर इंक्लूड किए गए किए हुए हैं जिनसे आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिले। जैसे अगर हम बात करें डाटा सफिशिएंसी, डाटा सफिशिएंसी से आपको क्वेश्चन नहीं मिले। और यहाँ से आप अपना एक एनालिसिस ये भी देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछे गए हैं वो आपको सीरीज से देखने को मिले। और सीरीज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम केवल नंबर सीरीज की चर्चा नहीं कर रहे हैं। सीरीज में हम अल्फाबेटिकल सीरीज की भी बात कर रहे हैं, हम फिगर सीरीज की बात कर रहे हैं, यानी कि सीरीज के अंतर्गत आने वाले सभी प्रकार के प्रश्नों की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि सीरीज से आपको सबसे ज्यादा प्रश्न देखने को मिले हैं।
तो एक ये भी आप स्ट्रेटजी बना सकते हैं कि भैया सीरीज को बिल्कुल सीरियसली लेना है, सीरीज को इग्नोर नहीं करना है। इसी प्रकार कुछ ऐसे भी प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं जो कि किसी एक पर्टिकुलर ईयर में पूछे गए और उसके बाद देखने को नहीं मिले। जैसे अगर हम बात करें course of action, course of action की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 2016 में आपको चार प्रश्न देखने को मिले और इसके बाद प्रश्न आपको देखने को नहीं मिले। इसी प्रकार अगर हम पिछले दो वर्षों की बात करें तो इंटरपर्सनल स्किल एंड कम्युनिकेशन से भी आपको क्वेश्चंस देखने को नहीं मिले और हमें क्या करना है, प्लान्ड वे में एक स्ट्रेटजी बनाते हुए आसानी के साथ, इत्मीनान के साथ, बिना किसी टेंशन, बिना किसी हेडेक के सिंपली सी सैट को क्रैक करना है, that's it. ठीक है, तो अगर हम बात करें इसके दूसरे एस्पेक्ट की, यानी कि दूसरे तरीके से हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि किस वर्ष में कौन-कौन से क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हैं कि जब हम बात करेंगे 2016 की तो किस टॉपिक से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको देखने को मिले और साथ ही साथ अगर हम बात करें वो प्रश्न क्या थे, उन प्रश्नों की भी हम चर्चा करेंगे। तो जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर 2016 में एनालॉगी से जो आपको क्वेश्चन देखने को मिला, तो एनालॉगी का क्वेश्चन आप यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि एनालॉगी से आपको क्वेश्चन देखने को मिला फर्नीचर is related to मेज, तो स्टेशनरी किससे रिलेटेड होगा, जिसका आंसर अगर हम बात करें तो आसानी के साथ यहाँ पर आप मार्क कर सकते थे पेंसिल के तौर पर। इसी प्रकार यहाँ पर आपके पास क्या है, एक एनालिसिस है जहाँ पर आप देख पाएंगे कि किस ईयर से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको देखने को मिले। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे की अगर हम बात करें तो बहुत सारे टॉपिक्स है जहां पर आप देख सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें रिसेंट एग्जाम में, रिसेंट एग्जाम में अगर हम मैं बात करूं तो ब्लड रिलेशन से आपको यहाँ पर क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन देखने को मिले हैं। आपके 2021 की परीक्षा में तीन क्वेश्चन आपको ब्लड रिलेशन से देखने को मिले हैं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, हो सकता है ब्राइटनेस के कारण से थोड़ा सा यहाँ पर आपको इसको देखने में क्या आ रही हो, कठिनाई आ रही हो। क्लियर, तो ये मैंने कहा कि आपको मिल जाएगा पीपीटी, जिसकी हेल्प से आप आसानी से, चलिए जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, आसानी के साथ एनालिसिस कर सकते हैं बिना किसी कठिनाई के। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ब्लड रिलेशन से आपको प्रश्न कौन-कौन से देखने को मिले। इसी प्रकार हम यहाँ पर अन्य टॉपिक्स की भी चर्चा करेंगे और साथ ही साथ ब्लड रिलेशन में अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर आपको coded form of blood relation से क्वेश्चन देखने को मिले हैं, यानी कि हमें किसी भी टॉपिक से कोई भी टाइप ऑफ क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। यानी कि अगर हम बात करें तो आपको coded form of blood relation का क्वेश्चन भी लास्ट ईयर ही पूछा गया था। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो और भी आपके यहाँ पर टॉपिक्स आप देख सकते हैं जिनसे आप देख सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए। अगर हम रिसेंट एग्जाम की बात करें तो आप देख पा रहे हैं कोडिंग डिकोडिंग से भी यहाँ पर आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिले और इन तीनों हम क्वेश्चंस की अगर बात करें तो अच्छे खासे लॉजिक्स पर बेस्ड थे। तो अगर आपने अभी तक इनके एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा जहां पर हम लोगों ने प्रश्नों को सॉल्व किया था तो उसको जरूर देखें, जिससे आपको परीक्षा के स्तर का भी एक अनुमान लगेगा और आप उस स्तर के अकॉर्डिंग क्या कर पाएंगे, अपनी तैयारी और पुख्ता और बेहतर कर पाएंगे। तो ये कोडिंग डिकोडिंग से पूछे गए प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे खासे लॉजिक पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिले। एक अगर हम बात करें तो सिंपली यहाँ पर आपको न्यूमेरिकल कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, दूसरा भी यहाँ पर आपके न्यूमेरिकल कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है और अगर हम थर्ड वाले की बात करें तो अल्फाबेटिकल कोडिंग पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है।
तो इसी प्रकार से ये सभी अलग अलग टॉपिक्स का यहाँ पर आपको एक एनालिसिस देखने को मिला। साथ ही साथ हम सिलेबस की भी चर्चा करेंगे। तो जिन विद्यार्थियों ने अभी तक सिलेबस नहीं देखा, हालांकि सिलेबस को देख करके बहुत कंफ्यूज नहीं होना है, डायरेक्टली हमें यहीं से समझ लेना है कि किन किन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्योंकि सिलेबस में आप कई बार क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस टॉपिक के अंदर, यानी कि सिलेबस के अकॉर्डिंग जो आपको टॉपिक दिया गया किसके अंदर कौन कौन से सब टॉपिक्स या एडिशनल टॉपिक्स भी हमें इंक्लूड करने हैं, इसको लेकर के आप कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। फिलहाल आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर सिलेबस भी देखने को मिल रहा है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर रीजनिंग की, तो रीजनिंग के लिए आई होप कि अभी आप एक बेहतर स्ट्रेटेजी बना पाएंगे। और जैसा कि मैंने कहा जनवरी में हम लोग जुड़ रहे हैं लाइव सेशन के माध्यम से, तो आपको डेट बिल्कुल बता दी जाएगी, पहले से आपको अपडेट कर दिया जाएगा और बिल्कुल कमर कस के आप तैयार हो जाइए। 15 से 20 अगर हम बात करें सेशंस में हम लोग क्या करने वाले हैं, एक बेहतरीन प्लानिंग के साथ, एक बेहतरीन स्ट्रेटेजी के साथ मैदान में उतरने वाले हैं और बिना किसी चिंता, बिना टेंशन के आसानी के साथ कैसे हमें सी सैट क्रैक करना है इसके ऊपर हम लोग डिटेल में चर्चा भी करेंगे और साथ ही साथ काम भी करेंगे। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thank you.